अस्सलाम वालेकुम। चैनल Indian Dastarkhwan में आज हम बनाएंगे chicken biryani. ये बिरयानी मैंने Dawat पे बनाई है, हमारे Ghar me Dawat थी तो थोड़ा ज़्यादा तो क्वांटिटी में मैंने इसको बनाया है। आप भी इसको बना सकते हैं अगर आपके Ghar me Dawat हो या फिर बर्थडे पार्टी, एनिवर्सरी, तो आप इसको ज़रूर से बनाइएगा। और बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार हमारी tasty बिरयानी बनकर तैयार हुई है। और इसके साथ मैंने रायता बनाया है बूंदी वाला। तो रेसिपी इजी है और जल्दी से बन जाने वाली है। ज़बरदस्त हमारी chicken biryani की रेसिपी है ये, तो वीडियो ज़रूर से आप पूरा देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए देखिए मैंने ढाई किलोग्राम chicken लिया है। Chicken को मैंने अच्छे से वॉश किया है और जो एक्स्ट्रा पानी था उसको मैंने निकाल लिया है। अब मैंने इसको एक बड़े बर्तन रखा है, इसमें जो बड़े पीसेस हैं इसमें मैंने कट लगा लिया है। तो ये देखिए लेग पीस में भी मैंने कट लगाया है और जो जो बड़ी बोटियां हैं उन सभी पीसेस में मैंने कट लगाया है। तो इसमें हम थोड़ा मसाला है पहले ऐड कर लेंगे, उसके बाद हम इसको पकाना स्टार्ट करेंगे। तो हम इसमें डाल देंगे सबसे पहले, ये देखिए 125 ग्राम मैंने मतलब आधा पाव अदरक का पेस्ट लिया है। आधा पाव अदरक ली थी, इसका पेस्ट बनाकर डाल दिया है। तो थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में उस हिसाब से मसाला हम इसमें ऐड करेंगे। आधा किलोग्राम दही ली है, दही डाल देंगे। इसी के साथ देखिए मैंने 100 ग्राम Garlic paste लिया है। गार्लिक लिया था 100 ग्राम, उसका मैंने पेस्ट बना लिया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे तकरीबन 2 tbsp Red chilli powder, इसी के साथ 1 tbsp Coriander powder. थोड़ा कलर के लिए अब हम इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून Haldi powder. और इसी के साथ अब हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। ढाई किलोग्राम गोश्त है तो उसी के हिसाब से मैं नमक इसमें ऐड कर लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने डाल दिया है। तो अब हम डालेंगे इसमें, देखिए 5 पीस बड़ा लिया था मैंने टमाटर का और इसको मैंने कट कर लिया है, तो ये, ये हम डाल देंगे। और 100 ग्राम मैंने हरी मिर्च ली थी, हरी मिर्च में से मैंने 6 से 7 पीस अलग कर ली है, उसको हम बिरयानी में दम देते वक्त ऊपर से डालेंगे। और जो बाकी बची थी उसको मैंने कट करके डाल दिया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे 1 piece lemon juice. Lemon juice डालना ज़रूरी है, ये आप डालिएगा। तो अब हम इसमें डाल देंगे बिरयानी मसाला, शाही बिरयानी मसाला है, आप चाहें तो दम बिरयानी मसाला भी ले सकते हैं। तो ये हम तकरीबन डाल देंगे 50 ग्राम। ये देखिए पूरा पैकेट मैंने लिया है, 100 ग्राम का है, तो हम इसमें से हाफ डालेंगे मतलब 50 ग्राम।
क्योंकि थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बिरयानी हमारी बनने जा रही है, उसी हिसाब से हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। अगर आप थोड़ा कम बनाएंगे तो आप उस हिसाब से मसाला थोड़ा कम ऐड करिएगा। एक या डेढ़ किलो के अगर आप बनाएंगे बिरयानी तो। छः बड़ा पीस मैंने देखिए Golden onion लिया है, मतलब मैंने छः प्याज को गोल्डन फ्राई कर लिया है कट करके। तो अब हम इसको क्रश करके डालेंगे, मगर इसमें से मैं थोड़ी बचा लूँगी क्योंकि हमें दम देते वक्त ऊपर से डालना है, तो इतनी मैं बचा लेती हूँ। बाकी जो है इसको हम क्रश करेंगे और डाल देंगे। इसको मैं साइड कर देती हूँ, इसको मैं ऊपर से डालूँगी बिरयानी में। अब जो बची है इसको हम अच्छे से क्रश करेंगे और डाल देंगे। तो सारी डाल देंगे जो बची है। बस अब इन सभी को हम मिलाएंगे अच्छे से। थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया भी मैं डाल लेती हूँ, जिससे कि अच्छी खुशबू आएगी। अच्छे से मिलाने के बाद इसको अब हम पकाना स्टार्ट करेंगे। तो पहले मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो ये देखिए मिक्स हो गई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना इसको अब हम। तो ऑयल मैंने रखा है, ये देखिए बड़ा पतीला लिया है मैंने, इसमें मैंने 200 सौ एम एल ऑयल लिया है। ये वही ऑयल है जिसमें हमने प्याज को गोल्डन फ्राई कर लिया है। 200 सौ एम एल ऑयल है। तो अब हम साबुत मसाला देखेंगे इस तड़का के लिए। वन टेबल स्पून ज़ीरा, एक मैंने जायफल का टुकड़ा लिया, उसको कट कर लिया है मैंने। दो बड़ी इलायची सिनेमा स्टिक लिए चार पीस, छः से सात हरी हरी इलायची है और नौ पीस मैंने लौंग लिया है। ये तड़का हम दे लेंगे ऑयल में। छः से सात पीस बे लीफ लिया, बे लीफ को मैंने वॉश किया है। थोड़ा इसको हम मसालों में हिलाएंगे, उसके बाद हम गोश्त को ऐड कर लेंगे जो हमने मसाला लगा कर रखा है। सारा डालेंगे गोश्त और इसको हम भून लेंगे। Chicken जो होता है वो ज़्यादा देर गलाने की ज़रूरत नहीं होती है, ये बस कुछ देर ही भुनेगा और ये सॉफ्ट हो जाएगा। वो हमारा भुन रहा है तब तक देखिए मैंने चावल पकाने के लिए एक दूसरे पतीले में भगोने में मैंने पानी रखा है और दूसरी तरफ गोश्त भी हमारा पक रहा है, Chicken मतलब। तो इसको हम बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि नीचे से लगे नहीं, क्योंकि हमें इसको अच्छे से भून लेना है। तो ये देखिए पानी मैंने रखा है उबलने के लिए। तो हम सबसे पहले हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे। सात टीस्पून मैं डाल देती हूँ, सेवन टीस्पून। ढाई किलो गोश्त है तो उसी के हिसाब से ढाई किलो मैं चावल लूँगी। तो दस लीटर मैंने पानी रखा है पतीले में। इसमें उबाल आने वाली है। इसमें हम सात चम्मच नमक डालेंगे और एक टेबल स्पून ऑयल डाल देंगे। ऑयल आप डालिएगा और इसी के साथ लेमन जूस भी आप डाल लीजिएगा आधा, क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी में है तो चावल जो है वो चिपकने नहीं चाहिए आपस में।
ऑयल डाल लेने से ये काफ़ी अलग अलग दाना रहेगा चावल का। तो ये देखिए मैंने चावल लिया है। चावल भी मैंने chicken के बराबर ही लिया है मतलब ढाई किलोग्राम। इसको मैंने भिगो दिया था वॉश करके। तो सारा पानी मैंने इसका निकाल लिया है। बस इसको अब हम पतीले में डालेंगे और इसको हम पका लेंगे। एक उबाल आने तक पकाएंगे। तो पानी में उबाल आने वाली है, बस हम चावल को डालेंगे। भगोना तो काफ़ी भर सा गया है, ये देखिए। बस उबाल आने तक ही हम इसको पकाएंगे। तो इसको मैं ध्यान से प्लेट से कवर कर देती हूँ। एक उबाल आएगी तो इसको हम छन्ने में निकालेंगे। तो गोश्त को भी अब हम चेक करेंगे। ये देखिए, गोश्त हमारा तकरीबन पक सा गया है, ये सॉफ्ट हो गया है, क्योंकि मैंने तकरीबन इसको आधे घंटे पकाया है इसी तरह चलाते हुए। तो बोटियों को हम हम चेक कर लेंगे chicken के पीसेस को कि ये सॉफ्ट हो ये नहीं, ये देखिए सॉफ्ट हो गई, ये हड्डियों से अलग हो रही है और जो ऑयल है वो भी साइडों से अलग हो गया है। काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है जो हमने मसाला सारा ऐड किया है। तो ये देखिए ये अच्छे से भून कर तैयार है, ऑयल हमारा अलग हो गया है। तो बस चावल जैसे ही उबाल आएगी उसको हम छन्ने में निकालेंगे और बिरयानी को हम दम दे लेंगे। बहुत ही ईजी तरीका है बिरयानी बनाने का, तो आप इसको ज़रूर से बनाइएगा। फ्लेम को मैंने लो कर दिया है और मैंने चावल को छन्ने में निकाल दिया है। तो तवा मैंने रखा है, इसी पे हम दम देंगे। तवा को गर्म होने देंगे। एक बड़ा पतीला मैंने मैंने रखा है और इसी बड़े पतीले में हम बिरयानी को दम देंगे। तो मैं लेयर में ही दम दूंगी बिरयानी को। तो हाफ़ जो मैंने chicken बनाया है ये हम हाफ़ डाल देंगे और हाफ़ को बचाएंगे, क्योंकि हमें लेयर देनी है। डबल लेयर में ही मैं बिरयानी को दम दूंगी। तो हाफ़ गोश्त डालने के बाद इसमें हम हाफ़ चावल डाल देंगे पकाया हुआ। हाफ़ ही डालेंगे और हाफ़ को बचाएंगे। तो ये देखिए आधा डाल दिया है बस। ऊपर से अब हम फूड कलर ऐड कर लेंगे। ऑरेंज फूड कलर है केवड़ा वाटर के साथ। और जो हमने गोल्डन की हुई प्याज बचाई थी ये हम डाल देंगे, जो शुरू में मैंने बचा ली थी थोड़ी सी। Green chilli कट कर रखी है जो मैंने बचाई थी छः से सात पीस, वो हम कट करके डाल देंगे। सौ ग्राम Green chilli ली थी। आप वीडियो पूरा देखिए और ध्यान से समझिए बिरयानी हमें ज़्यादा क्वांटिटी में कैसे बनाना है। तो अब हम ऊपर से थोड़ा सा धनिया डाल देंगे कटा हुआ, हरा धनिया मैंने डाल दिया है। दूसरी लेयर भी मैंने देखिए दे दी है, रंग डाल दिया है मतलब फूड कलर, और प्याज भी डाल दी है। बस प्लेट से इसको कवर करेंगे और इसको मैंने एक कपड़े से कवर कर दिया है। बस फोल्ड करेंगे इसको और इसको तकरीबन हम पंद्रह मिनट मीडियम फ्लेम पे दम देंगे। उसके बाद मैं इसको सर्व करके दिखाती हूँ। मीडियम फ्लेम पे मैं इसको दम दूंगी। एक भारी बर्तन मैंने रख दिया है। तो ये देखिए ज़बरदस्त खुशबू के साथ हमारी chicken biryani बनकर तैयार है। इसको मैं सर्व कर लेती हूँ। बस थोड़ी ही मैंने निकाली आपको दिखाने के लिए, बाकी तो जब मेहमान आएंगे तो हम इसको सर्व कर लेंगे। तो ऊपर से मैंने इसको गार्निश कर लिया है हरा धनिया और Golden onion से। कितना आसान तरीका बताया है मैंने और ये इतनी ज़्यादा ये टेस्टी बनकर तैयार होती है बिरयानी। जब आप इसको बनाएंगे तो आप इसको ज़रूर से पसंद करेंगे। तो बूंदी रायता के साथ आप इसको सर्व करिए या फिर सलाद के साथ। तो रेसिपी पसंद आने पर चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करके शेयर भी करिएगा। तो फिर मिलते हैं अगली रेसिपी की वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।